Hi everyone, a very warm welcome to all of you to exams academy. This is Yashika attendant presenting you a very important video जिसमें हम बात करने वाले हैं National Parks के उपर. यह series को continue करते हैं, आज हम बात करेंगे National Parks and Wildlife Century of States, Gujarat. तो Gujarat के बारे में बात करने वाले हैं कि Gujarat में कौन-कौन से Wildlife Centuries और National Parks जो हैं वो पाई चाहते हैं. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हमारे Wildlife Century से, असोला भटी जिसको हम इंद्रिया प्रिया धर्षनी Wildlife Century भी बोलते हैं, इसके बारे में अगर बात की जाती हैं, यह अरावली हिल्स और डेली हर्याना बोर्डर के साइट पर पढ़ती हैं, और अगर इसके आपके डिस अगर इसके बारे में बात करते हैं, आपको एक चीज और यादक नहीं है, ब्लाक बक, किसका नहीं है? यह रहीं डियर का, येस, डियर के लिए काफी important है, वरी वरी important, अगला बहुत important national park है, जो है हमारा गिर national park, गिर national park, गिर national park को हम ससन गिर भी बोलते हैं, जो कहां पर है, तलाला गिर in Gujarat, तलाला गिर एक district है Gujarat में, वहां पर ये गिर national park जो है, वो पाया जाता है, आपको यादकना है काफी important है आपसे exam में ये भी पूछ लिया जाएगा कि ससंद गिर जो है ये कहां पर पाए जाते हैं तो confused मत होना ठीक है थी national park भी है wildlife century भी है अगला देखेगा marine या इसको बहुत बच्चे जो है वो गलत करकर आते हैं वो क्या गरेंगे कि गुल्फ उफ कच भी उनको नहीं पता लगता है तो वो अंदावान या निकोबार की साइड पे इसको टिक करकर आते हैं बट नो प्लीज अमेंबर दाट marine गुल्फ उफ कच नेशनल पार्क जो है एक अगर हम बात करते हैं जो आपका गुल्फ उफ कच है यह कहां पर लोकेटिड है आम आफ अरेबियन सी राइट माप में अगर आप देखते हैं आपको स्पेशली यह चीज़ करवाई जाती है तो इस वेरी वेरी इंपोर्टन नेशनल पार्क आपसे पूछ लिया जाएगा अगला देखीगा गिर्नर वाईलाइफ सेंचरी गिर्नर वाईले सेंचरी जो है जुन गद डिस्ट्रिक रॉफ गुजरात में पाई जाती है फेमस है इंचिन टाइमस आफ जैसे की हिंदू जैनिंस के लिए और अगर हम बात करते हैं यहां पर टाउंड आफ जुगनाथ यह जो है कहां पर है hills to their west ठीक है अब इतना आपको इतना deeply जाने की ज़रोत नहीं है जस्ट इतना या लख लेना गिर्न हिल्स इन जगनाथ डिस्ट्रिक्ट और गिर्न वाईले सेंचरी इन गुजरात नेक्स कच या Great Indian Busted Wildlife Century यह जो है आपकी इसको हम बोलते हैं लाला प्रजन सेंचरी लोकेटिट इन जिकाव विलेच इन नेला तोकला यानि की कच्च आफ डिस्ट्रिक्ट गुजरात में पाई जाती है अगेन अगर इसके बार में बात करते हैं दो Great Important Wildlife Century है ठीक है यह काफी ह तक जब न्यूज में आती है तब एक्जाम में पूछी जाती है रादर देन आप इसको अगर आप हलका सा बूल बहल भी जाए तो कोई इश्यू वाली बात नहीं है अगला देखेगा खिजारियो बर्ड वाइलाइज सेंचरी आपको इसे नेम से ही बता चल रहा होगा कि एक बर्ड वाइलाइज सेंचरी यान की बर्ड के लिए फेमस है जम्ना अगर डिस्ट्रिक्ट अव गुजरात में यह पाई जाती है अब आउट थ्री हंडर स्पीसिस ऑफ बर्ड जो हैं यहां पर आके रहते हैं माइग्रेटरी जो रिकॉर्ड इएर नेक्स देखेगा न इसके बाद हमारे पास आता है नरायन सरोबर वाइलाइफ सेंचरी अगर इसके बार में बात करते हैं शेटिक चीथा के लिए काफी जादा फेमस है और यह जो है आपके गुजरात अगेन कुछ डिस्टिक्ट यानि की लखत तकूला उफ कुछ डिस्टिक्ट आफ गुजर इस लोकेटिट अर्वियारा तापी डिस्टिक्ट ठीक है अब अगर हम बात करते हैं महराश्चा की साइट पर कौन से डिस्टिक्ट में पाई जाते हैं दांग डिस्टिक्ट रमेंबर दांग डिस्टिक्ट ऑफ महराश्चा रतन महल स्लोथ बियर वाइलाइफ सेंचरी अ आपको यादक ना है कि रतन महल स्लोथ बियर वाइल सेंट्री काँ पर पाई जाती है गुजराथ स्टेट में अगला आता है शूल पशनेश्वर यानि कि जिसको हम धुमकल वाइल लाइफ सेंट्री भी बोलते हैं ये भी आपके गुजराथ स्टेट में है और ये कौन सी रे में कितने सारी वाइल सेंट्री जो है वो बाई जाती है ला इंडिया की लाजेस्ट वाइल सेंट्री है वाइल सेंट्री तो कोशन इस तरीके से भी आ सकता है कि इंडिया की लाजेस्ट वाइल सेंट्री कौन सी है तो रिमेंबर जायत और वो कौन से स्टेट में है गुजर यह होंगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है डू लाइक तिस पर्टिकुलर वीडियो शेर कर सकते हो अपने फ्रेंड्स के साथ कमेंट करकर बताईएगा कैसी लगी और सब्सक्राइब जुरूर कर लेजेगा चाल को हाँ बेला इकन को दुबाना मत भूलेगा त